Hello Friends, Good Morning, आप सबका स्वागत है Life Science Cafe में आप देख रहे हो Time Table, हम पढ़ाई के लिए अपना Time Table सेट करे वाले हैं क्योंकि Corona काल में अभी आपके स्कूल से मुझे पता नहीं किस तरह से Classes आ रही हैं, नहीं आ रही हैं, आपको समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा हैं, लेकिन हम अपने हपिट भी है कि आप सूर्य उदे होने से पहले ही उठ जाएं, उसके बाद आप करेंगे Exercise, Body Warm Up करेंगे और Yoga जरूर करेंगे, मैंने 9 to 9.30 योगा लिखा हुआ है, इसमें आप आदा गंटे योगा करें, अनुलोम विलोम करें या फिर आप कपाल भाती करें या कोई भी यो करेंगे जो आपको दिन में देखकर अच्छा लगे, इससे भी Body को हमारी Energy मिलती है, बहुत Positivity आती है, आप चाहे कोई Table ही सेट करें, या कोई Almera ही सेट करें, अलमेरा का कोई Corner ही सेट करें, लेकिन आप कुछ जरूर करेंगे, 10.30 to 11.30 आपने करना है Breakfast, अगर आपने सुब की भी Favorite Subject पढ़ सकते हो, सपोस आपको Science पसंद है, या आपको ऐसे पसंद है, Social Studies, Civics पढ़ सकते हो, Geography पढ़ सकते हो, या फिर आप History पढ़ सकते हो, English पढ़ सकते हो, जो भी Subject आप पढ़ते हो, उसमें से Difficult Words ज़रूर करें, उनका मतलब आपको ज़रूर पता होना चाहे अपनी Language में, Hindi में, या आपकी जो भी भाषा है उसमें, उसके साथ ही आप इसको एक घंटे इस तरह से पढ़ेंगे, कि आपको मतलब कुछ सीखना है, ठीक है, उसके बाद ऐसा ना हो कि आप पढ़ने के बाद अगर आप से कोई कुछ पढ़े तो आपको Chapter का नाम भी याद सब्सक्राइब करेंगे, इसमें आप अपना कुछ भी खाना फिना खाएंगे, साफ साफाई भी करवाएंगे, हो सकता है, मम्मी की help भी कर सकते हो, जैसे बरतन साफ करने में, चार गट्टे का टाइम मैंने एक से चार बजे का टाइम मैंने इसलिए दिया है, क्योंकि कहीं क किसी किसी घर में लंच पनता है, एक सी दो, किसी में दो से तीन, कोई धाईस बजे तक भी खाता है, तो मैंने चार बजे तक का टाइम आपका खाने पीने का दिया है, और सरफ एक गटे की पढ़ाई इसलिए, क्योंकि हो सकता है, आपके स्कूल से भी क्लासिस आ रही हो है तो इस बजे से आपको जाधा टाइम मिल जाना चाहिए, फिर आता है आपको कोई भी एक्टिविटी जो आती है, ठीक है, जैसे आपको कार्ड बोर से कुछ बनाना आ रहा है, या फिर न्यूस्वेपर कटिंग्स आप करके कुछ कर रहे हो, ऐसी जो एक्टिविटी जो चारे छे बजे आपने ये देखना है, कि आपने क्या सीखा है, जो एक से चार बजे का टाइम में लंच का दिया है, उसमें आप कुछ ऐसी भी चीज़े सीखेंगे, जैसे आपको दुनिया के बारे में पता होना चाहिए, हमारे रिलेशन्स कैसे हैं दूसरे कंट्री के करी है, कि कौन लोग किस तरह से प्रोग्रेस कर रहे हैं, किस तरह से अर्निंग कर रहे हैं, तो ये चीज़े सीख सकते हो, फिर आप कोई ऐसा न्यूस चैनल हो, जो आपको न्यूस के बारे में न्यूस रेडिंग करना सिखाते हैं, बहुत सारे चैनल्स ऐसे हैं, इंग्लि रेटी करेंगे 5-6 आपका अपना टाइम होगा जिसमें आपने पूरा दिन में मतलब 5-5 बजे तक जो जो भी सीखा है आप उसको रिकॉल करेंगे फिर साड़े 6 से और साड़े 8 ये study time है इसमें आप कोई और subject जो आपने दिन में पढ़ा था उससे extra subject आप पढ़ेंगे और उसमें से देखेंगे कि आपको क्या चीज नहीं आती है और अगर आपको ऐसा कोई tutor नहीं है या online भी आपको कोई नहीं पढ़ाता है तो channel मेरे channel पर जाके comment करो और मुझे बताओ के आपको कहा problem आ रही है क्योंकि ये करोना काल में जो पढ़ाई रूकी हुई है बच्चो ये बहुत ज़्यादा हमें नुकसान करने वाली है ठीक है फिर साड़े 8 से साड़े 9 बज़े आपका dinner time होगा आपका TV time होगा आप TV देख सकते हो उसमें फिर आपका study time हो जाता है खतम 9 बज़े और story time शुरू हो जाता है आप कोई भी एक English के story सुनेंगी या फिर कोई भी story सुनेंगी motivational stories बहुत सारी आती हैं जैसे महत्मा गांदी है या फिर और भी कोई जैसे स्रोजने के बारे में जो भी आपको पसंद है ठीक है तो इस तरह से आप कोई भी story सुन सकते हो या फिर कार्टून की जो motivational stories आते हैं वो सुन सकते हो और एक अच्छी habit ये आपने रखनी है साथ में कि रात को सोने से पहले brush और पूरा दिन में अपने आपको hydrated रखेंगे ठीक है dehydrate हो जाती है body इतनी सारी activity करके तो पानी की bottle जरूर रखे साथ में और sip by sip आप लेते रहें पानी क्योंकि अभी हमारे environment change हो रहा है कि लिप्स जो है वो तो आपने लिप्स पर बाम लगाके रखें oil लगाके रखें जो भी चीज आपके पास पानी कीते रहें ताकि आपकी body dehydrate ना हो ठीक है और जो भी आपको problem है वो आप मेरे चैनल पर किसी भी वीडियो पर जापके comment करोगे तो मैं उसे देखूंगे और आपको reply ज़रूर करूंगी और आपकी पढ़ने में help करूंगी क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मेरा देस किसी त कर सकते हैं लेकिन मैंने यह इसलिए रखा कि आप अपनी विश्य पढ़ो ठीक है और मुझे comment करके हर रोज बताया करो कि आज आपने call से subject में कितने चैप्टर at least इस time table के according आपका तीन चैप्टर हो जाने चाहिए तीन subject के या एक ही subject के तीन चैप्टर तो इस तरह से आपक होगे कि लास्टर में आपने बहुत कुछ सीखा है ठीक है यह सारी habits आप इनवोल करेंगे अपने time table में अपने routine में और आपको बहुत ही जादा अच्छा लगीगा thank you for watching life science cafe और comment करके बताना जरूर के आपने कितना इसको follow किया